C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे भारत की नदियां श्रिंखला के अंतरगत कारिक्रम यमुना भागतीन पहाडों से लहराती, बलखाती यमुना अब मैदान पर आ चुकी है कई जगह नदी के बेहत चौड़े पाठ है प्रक्रती से छेड़ छाड़ का खम्याजार लोगों को भुखतना पढ़ रहा है यहाँ यमुना नदी पर लोगों की निर्भरता का विस्तार होता जा रहा है हम खड़े हैं दिल्ली की डहलीज पर आगे आगे देखिए यमुना कैसे जन जीवन को प्रभावित करती है हम लोगों ने यमुना के साथ साथ चलना शुरू किया मैदाने इलाकों के और यहाँ यमुना में पानी कम हो गया था केवन निचले तल में ही पानी बै रहा था क्योंकि ज्यादा पानी नहर में डाल दिया गया था यमुना के दोनों और कई शहर हैं पश्चिम में जगाधरी, यमुना नगर, अंबाला, करनाल, पानीपत, कुरुक्षेत्र वगेरा यमुना नगर में पेपर मिल, प्लाइबोर्ड, वनस्पति घी के कई छोटे बड़े उद्योग हैं चीनी मिल भी है उद्योगों के विकास से शहरी करण में तेजी आई है यमुना के पूर्व में सहारनपूर और मुजफर नगर दो पुराने शहर हैं यहां भी पेपर, फरनीचर, गोड़ और खांटसारी से जुड़े कई उद्योग हैं भी यहां चीनी मिले भी है यमुना के दोनों ओर का मैधान उप जाओ है यहां चावल और गेहु दोनों बड़ी मात्रा में पैदा होते है अच्छा, चावल और गेहु दोनों यहां मैधान यमुना ने ही बनाया है यमुना नै? लेकिन वो कैसे? देखो बई, नदी अपने तेज बहाओ के साथ पहाणों से कंकर, पत्थर, मलबा, मिट्टी आदी लाती है मैदानी भागों में धलान कम होने के कारण नदी की गती मंध हो जाती है जी, और नजाने कब से, यमुना नदी भी अपने साथ लाईवे मिट्टी जमा करती आ रही है हाँ, वो तो है नदी की इस प्रक्रिया से मैदानों का निर्मान होता है मिट्टी के जमाओ ने नदियों के बहाओ की दिशा को निर्धारित किया है जमाओ से अंबाला के आसपास के क्षित्र उंचे हुए है इसी कारण सत्लूज तंतर की नदियां दक्षन पश्चिम की ओर बहती है गंगा तंतर की नदियां दक्षन पूर्व में बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है क्या यमुना नदी के जमाव से? यमुना नदी के जमाव ने सतुलुज और गंगा नदीयों के बहाव को दो भागों में बढ़ दिया वरना उत्री भारत के मैदानों में पानी की कमी नहीं होती यमुना के साथ साथ हम दिल्ली की ओर चलती रहे दोनों और गाउं पास-पास पसे हुए है हर्याना के सभी गाउं सडकों से जुड़े हुए है लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा कम है कुछ दूर चलने के बाद अंबाला दिखाई दिया जो यमुना के पश्चिम में है अंबाला एक बड़ा शहर है यहां कई कारखाने है और यहां एर फोर्स का एक बड़ा केंद्र भी है अंबाला जीटी रोड पर है अच्छा सुभाईय जानते हो जे जीटी रोड यानि गान ट्रंक रोड और यमुना दोनों समान अंतर है दोनों? अच्छा जीटी रोड को बादशाह शेरशाह सूरी ने बनवाया था जी आजकल यह सड़क नेशनल हाईवे नंबर एक कहलाती है नेशनल हाईवे नंबर एक? हाँ पहले यह सड़क पेशावर और कोलकाता को जोड़ती थी अच्छा? करनाल और मुजफर नगर यमुना से कुछ दूरी परस्थित है दोनों क्षेत्रों में चावल और गन्ने की खेती होती है यहां से यमुना धीरे धीरे बहती हुई पानिपत की और बढ़ती है पानिपत बहुत सी अइतिहासिक कहानियों से जुड़ा है हाँ दादा मैंने भी कहानियों पड़ी है अच्छा? इसी रास्ते से काफी लोग भारत आये इसी मैदान में कई लड़ाईयां लड़ी गई कुछ जीते, कुछ हारे भै यह लड़ाईयां यमुना के आसपास हुई अच्छा मैं तुम्हें बता दू पानिपत की तीन लड़ाईयां मशूर है पहली लड़ाई बाबर और इबराहिम लोदी के बीच सन 1526 में हुई ठीक है न? बिल्कुल ठीक लड़ाई में बाबर की जीत हुई भारत में पहली बार मोगनों का राज्य स्थापित हुई दूसरी लड़ाई सन 1556 में अफगानिस्तान के राओ हेमू और अकबर के बीच हुई जी और इसमें अकबर की जीत हुई तीसरी लड़ाई सन 1761 में एहमद शाह अबदाली और मराठो के बीच हुई इसमें काफी लोग मारे गए सुभईया पानीपत जीती रोड़ पर वसा हुआ है ये हद करगा उद्योग का एक बड़ा केंदर है आज पानीपत ओनी और सूती कपड़े फौच के लिए कंबल चादरों वगएरा के लिए मशूर है गर्मियों में यमुना की रेती में तर्बूज और खर्बूजे हुगाए जाते है जिनका जायका कुछ अलगी होता है खा कर देखे हैं ना मुझे बहुत पसंद है अच्छा यहां की रेती का प्रयोग भवन निर्मान में भी होता है स्थानिये लोग हर्याणवी भाषा बोलते है जो खड़ी बोली का एक रूप है दोपहरी में आराम, धाबे पर खाना, मक्षन, डाल फ्राई, सबजी, दही और चपाती मज़ा आ गया पर यह एक बात है यहां दूद से बनी काफी चीज़े मिलती है जो के दूद की यहां बहुत आयत है यहां के लोगों में एक कहवत प्रचलित है कौन से? ऐसा देश हर्याना, नित दूद दही का खाना आयना मज़ा सुनकर? बहुत मज़ा है और दूद दही खाकर भी? हाँ बहुत मज़ा है, आयनन दागे है पानी पत से दिल्ली का सफ़ार लगभग ढ़ाई घंटे का है आने जाने के काफी साधन है जीटी रोड हार समय व्यस्त दिखाई पड़ती है हमने रास्ते में देखा कि यहां बस्तियां अधिक सघन है जगह जगह छोटे बड़े काखाने है भई दिल्ली और हर्याना की सीमा की पहचान करना कठिन है हाँ, एकदम मिली हुई है यहां सौडकों का एक जाल सा मिछा हुआ है दिल्ली में हम बस अड़े पर उत्रे यमुना पासी में बहती है यहां से वजीराबाद के पुल पर पहुँचे यह पुल बराज का भी काम करता है यह 1860 के दशक में अंग्रेजी शासन के दौरान बनाये गया था आने जाने के लिए सडक दूसरे दिल्ली से कोलकता की रेलवे लाइन को जोड़ना तीसरे पानी को रोक कर दिल्ली के लिए पेजल का इंतजाम यह तीनों काम एक ही पुल से हो गए अच्छा कुछ समय के लिए पुल पर खड़े होकर यमुना के पानी को देखा एकदम साफ और स्वाच बक्षी पानी में तैर रहे थे वजीराबाद से यमुना के साथ साथ चले कुछ फासले पर छोटी पहाड़ी दिखाई दी सुभईया से मैंने पूछा अरे बैस सुभईया यह पहाड़ी का सिलसिला कैसा है दादा यह अरावली परवत श्रंकरा का पूर्वी छोर है कुछ आगे चले चट्टानों के बीच से गंदे पानी का नाला दिखाई दिया जो यमुना को प्रदूशित कर रहा था यहीं से यमुना मलिन होने लगती है यहाँ पानी का रंग बदलने लगता है यहाँ यमुना कुछ लज्जित सी दिखाई दे रही थी जैसे कोई बड़ा आगात लगा हो इसी बीच मुझे महसूस हुआ कि वो खुद कुछ कहना चाहती है मैं यमुना, गंगा की सकी, सूर्य की पुत्री, कालिंदी यमुनोत्री से चली थी पांच-छेसो किलोमेटर के सफर तक मैं स्वच रही लेकिन दिल्ली ने मुझे सिवरज वन नगर की गंदगी का वाहन बना दिया मुझे स्वच्च करने की अनेक योजनाएं का र्यान वित हुई लेकिन मेरी हालत में कोई बदलाव नहीं आया शायद दिल्ली गंदे पानी का बंदुबस्त ठीक से नहीं कर पाई समाज में नदियों का मान सम्मान तो सदा से ही रहा है कभी इंसान ने नदी को देवाले बनाया कभी राजशाही का अंग शान और शौकत का हिस्सा बनाया कभी रक्षा की दिवार बनाया और कभी विकास का माध्यम तो कभी मनुरंजन का केंदर बनाया मोगल काल में बादशाह शाजहा ने मेरे पश्चमी किनारे पर लाल किला बनवाया चारों ओर रक्षा के लिए नहरे निकाली चांदनी चौक जैसे बाजार बनाए बाजार के बीच से नहरे बनाई मैं उस समेश आजहाना बाद की आन थी शान थी, जान थी लिकिन आज यमुना भागतीब अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम आलेक एवं विशे संयोजन अक्तर हुसैन आलेक परामर्ष डॉक्टर माधवी कुमार कलाकार नीरज शर्मा राजश्री त्रिवेदी और प्रवीन शर्मा तक्निकी निर्देशन सतीश लाडे ध्वन्यंकन दीपक पांडे निर्मान सहयोग दाव दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं तस्तुती अजीत होरू अभी आप सुन रहे थे ये कारे करम